फूड डिलीवरी जुमैटो के ग्रोसरी प्लेटफॉर्म ब्लिंकिट की तरफ से डिलीवरी पार्टनर्स की फीस में कटौती के बाद हुए विरोध की वजह से पिछले हफ्ते दिल्ली-एनसीआर में ब्लिंकिट के कई स्टोर बंद हो गए। डिलीवरी पार्टनर्स की सेवा ठप होने की वजह से पिछले हफ्ते ब्लिंकिट के कई यूजर्स को ग्रोसरी डिलीवरी की सर्विस नहीं मिल पाई थी। सर, इस झगड़े की वजह क्या है, क्यों ये हड़ताल हुई और इसका अन्य स्टार्टअप पर क्या असर पड़ेगा?
शुभम, ये बड़ा घटनाक्रम है। भारत में गिग वर्कर्स की तरफ से पहली बार इस तरीके की एक का का आंदोलन और इस तरीके की का विरोध प्रदर्शित किया गया है। और उसका उसकी वजह ये हुई कि जोमेटो ब्लिंकिट के स्टोर बंद हो गए। झगड़े की वजह, विवाद की वजह ये थी कि कंपनी ने, ब्लिंकिट ने अपने जो डिलीवरी बॉयज़ थे या डिलीवरी एजेंट्स थे, उनकी उन उनको मिलने वाला कमीशन पचास रुपये से घटाकर पच्चीस रुपये कर दिया। और इसके कारण धीमे धीमे इसका इसमें जो ब्लिंकिट और बाकी उससे जुड़े हुए जो कर्मचारी थे उनके बीच में संतोष हुआ। फिर उन्होंने इसका इसका विरोध करके ब्लिंकिट के सामानों का बहिष्कार शुरू कर दिया और दिल्ली में ब्लिंकिट के स्टोर से डिलीवरी बंद हो गई। ये सिर्फ एक हिस्से की घटना नहीं है। इससे पहले हमने उबर और ओला में भी इस तरीके के घटनाक्रम देखे थे। अब यहाँ एक एक अजीब सी जद्दोजहद शुरू हो रही है गर्मियों के साथ। इस गर्मियों में ई कॉमर्स कंपनियों को ज़्यादा लोगों की ज़रूरत है और गर्मियों में में डिलीवरी बॉयज़ को ज़्यादा होम डिलीवरीज करनी पड़ती हैं और ऐसी स्थिति में उन्हें ज़्यादा रिटर्न्स चाहिए, उन्हें ज़्यादा बेहतर बेहतर कमीशंस चाहिए, बट कंपनियां अभी उसको देने की स्थिति में नहीं है। हम लगातार इस पर बात कर रहे हैं कि स्टार्टअप्स कैश बर्न कर रही हैं, ह्यूज कैश बर्न में फंसी हुई हैं और इसलिए वो अपनी लागत में कटौती कर रही हैं और लागत की कटौती गिग वर्कर्स को मिलने वाले कमीशन के तौर पर उन्हें जो उन्हें जो जो मजदूरी या मेहनताना दिया जाता उसमें कटौती के तौर पर किया जा रहा है। आ, जैसे कि ब्लिंकिट के आ, आ, के डेवलप के जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं या जो गिग वर्कर्स हैं, उन्होंने कहा कि उन्हें पहले बारह सौ रुपये के आसपास एक दिन में मिलते थे, लेकिन नए कॉस्ट स्ट्रक्चर के बाद उन्हें केवल छः सौ से सात सौ रुपये ही केवल मिल पाएंगे। ये आ, जो ई कॉमर्स कंपनियां और पूरी डिलीवरी कंपनियां हैं, इनकी इनका इनकी रीढ़ ये डिलीवरी सिस्टम ही नेटवर्क ही है और अगर वो इसके लिए कीमत बढ़ाती हैं या उनके उन्हें ज़्यादा बेहतर पैसे देती हैं तो इससे कंपनियों के के बिजनेस मॉडल्स पर उनके के कैश बर्न पर उनका कैश बर्न बढ़ेगा। ये जद्दोजहद शुरू हो रही गिग वर्कर्स पर और बाकी कोई कानून नहीं लागू होते हैं, इसलिए इनको मिलने वाले जो कमीशन हैं उनका भी कोई स्टैंडर्ड ढांचा नहीं है। अलग अलग उद्योगों में, अलग अलग सेवाओं में अलग अलग तरीके से कमीशन दिया जाता है।